अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम खादिम हुसैन है, मेरा ताल्लुक़ Rameen Solar Energy से है। हम एक टर्न की सोल्यूशन प्रोवाइडर कंपनी है। इसके अलावा हम होलसेल ट्रेडर्स भी हैं। अगर किसी साहब को Inverex का या किसी और ब्रांड का कोई इन्वर्टर या आपको पैनल्स चाहिए हो तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। आ, नीचे मेरा नंबर भी दिया हुआ है व्हाट्सएप पे, उस पर भी क्वेरी डाल सकते हैं। और कोई भी आपको अगर कोई प्रोजेक्ट लगवाना हो तो हमसे मशवरा कर सकते हैं। हम फ्री सर्वे करवा के आपको सही एनालिसिस करके बता देंगे कि कौन सा सोलर सिस्टम आपके लिए मुफीद है, आपको हाइब्रिड पे जाना है, ऑन ग्रिड पे जाना है, वो सब आपको बता देंगे। तो आज की वीडियो का शुरुआत करते हैं। पहले मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें। आ, तो आज की जो हमारी वीडियो है आ, मेरे दोस्तों, वो उस पर है कि जो हमने लास्ट टाइम वीडियो बनाई थी Lithium vs Tubular Batteries. तो आज हम दोबारा से वही वीडियो करने जा रहे हैं Lithium vs Tubular Batteries, क्योंकि मेरे ख्याल में जब हम एक वीडियो करते हैं तो हमें बाद में पता लगता है कि कुछ लोगों के क्या सवाल थे जो उनको इस वीडियो में सही तरीके से जवाब नहीं मिला। तो एक साहब का सवाल था Inverex एट किलोवाट के साथ सेक्रेट सन सिंक्रोनाइज होगी। तो मैं आपको अभी इस वीडियो के अंदर मेरे ऊपर आप देखेंगे तो एक पूरा पेपर आ रहा है जिसके ऊपर लिखा हुआ है कि Inverex के नाइट्रोक्स के साथ कौन कौन सी Battery सिंक्रोनाइज हो सकती हैं। तो sacred sun I don't think so कि होगी। अच्छा, दूसरी चीज़, कुछ हज़रातों ने मुझे बहुत सारे इन्वर्टर्स भेजे कि यार इसके साथ कौन सी Tubular चलेगी, इसके साथ कौन सी Tubular चलेगी। तो मैं आपको बताता चलूँ कि जो वेल नोन ब्रांड है मार्केट के, हम सिर्फ उनके ऊपर रिसर्च कर रहे होते हैं। ऐसे तो बहुत सारे ब्रांड्स हैं। असल में आजकल मैंने आपको पहले बताया था ना, आजकल भी वही है कि इतनी सारी कंपनीज आ गई हैं, जो साहब जाते हैं वो अपना एक नाम चाइना से बना के ले आते हैं, कोई कुछ ले आता है, कोई कुछ ले आता है, तो हमें हर इन्वर्टर का नहीं पता होता। फेमस ब्रांड है पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे हैं, क्राउन है, Inverex है, सबसे टॉप पे Inverex है, Solax है, क्राउन है, मैक्स पावर है, इस तरह के कोई इन्वर्टर्स हो तो उनकी आप क्वेरी कर लें। वोल्ट्रॉनिक्स के हैं इन्वर्टर्स, तो उनकी आप क्वेरी कर लें, उनका हमें पता होता है कौन सी Battery किसके साथ सिंक्रोनाइज होगी, तो उसका हम आपको जवाब दे देंगे। अच्छा, कुछ हजरात का कहना था कि जी मैं आंसर नहीं देता, तो मैंने आप लोगों से हर वीडियो में कहा है आप आज जो क्वेश्चन देंगे ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर उसका रिप्लाई आ जाएगा। देखें, आपके टेक्निकल क्वेश्चंस होते हैं, मुझे भी देख के जवाब देना होता है, ऐसा नहीं है बस मैंने मोबाइल उठाया और मैंने जवाब दे दिया। हर चीज़ का एक जवाब देने का टाइम होता है, तो मुझे ट्वेंटी फोर आवर्स लगते हैं। आफ्टर ऑल मैं इस सर्विस के आपसे कोई चार्जेस नहीं ले रहा, तो आप अपने मसाइल बयान कर रहे हैं, उसके बाद ट्वेंटी फोर आवर्स का एटलीस्ट वेट किया करें। अच्छा, कॉल्स ना किया करें व्हाट्सएप उस नंबर पे, कॉल्स आपकी कोई नहीं उठाएगा उस व्हाट्सएप नंबर पे, आप सिर्फ मैसेज करें, आपको मैसेज का रिप्लाई आ जाएगा। अच्छा, दूसरा आपका एक क्वेश्चन था एक साहब का, Solax मैक्सिमम छः, सोलर, सोलर मैक्स छः किलोवाट ऑन एक सेल्फ कंज्यूम करता है electricity, I have checked on my meter, it takes one point five ampere, is it okay? तो देखें, कोई भी इन्वर्टर होगा वो थोड़ी बहुत ग्रिड लेगा। अब आपका चार हज़ार वाट का, या मैं कहता हूँ कि पंद्रह एम्पेयर सोलह एम्पेयर का लोड चल रहा है, अगर वो एक एम्पेयर ग्रिड से ले रहा है तो इट्स नथिंग। वो सिर्फ रेफरेंस वोल्टेज रखता है कि एकदम अगर कोई झटका आया, सोलर एकदम गायब हो, तो वो फ़ौरन इलेक्ट्रिसिटी से लोड उठा ले, ठीक है। अच्छा, दूसरा एक साहब ने, अच्छा हाँ, एक साहब ने मुझे करेक्ट किया था, उनकी बड़ी मेहरबानी, उन्होंने मुझे करेक्ट किया, मगर उनकी इन्फॉर्मेशन गलत थी। उन्होंने मुझसे कहा कि जी मैं कह रहा हूँ Tubular दो सौ बीस एम्पेयर जो है, अगर वो दो सौ अस्सी एम्पेयर जो है, अगर सेवेंटी परसेंट एफिशिएंट है तो वो Lithium से कम होगी।
सर आपने जो कैलकुलेशन की है वो की है 12 वोल्ट से, हम यहाँ पे जो सिस्टम डिस्कस कर रहे हैं वो है 48 वोल्ट का। तो आप 48 volt multiply by 280 ampere is equal to करके उसको 70% एफिशिएंट करेंगे तो वो किलो वाट आ जाएंगे एंड I am sure वो 10 किलो वाट होंगे। तो इस लिहाज से देखा जाए तो Lithium से 2 टाइम्स बैकअप है Tubular का, मगर लाइफ देखें Tubular की कम है। Tubular की लाइफ 1.5 साल 2 साल है, Lithium की लाइफ जो है 5 से 7 साल है। 5 साल तो कंपनीज आजकल वारंटी दे रही है पाकिस्तान के अंदर। तो अगर Lithium vs Tubular करें, Tubular के अंदर आपने हर महीने पानी चेक करना है, Tubular के अपने फ्यूम्स हैं, गैसेज हैं जो सेहत के लिए नुकसानदेह हैं, Lithium के अंदर सारी चीज़ें नहीं हैं। फिर एक नई टेक्नोलॉजी है, आजकल तो देखें गाड़ियाँ भी Lithium पे आ चुकी हैं, तो एक पुरानी टेक्नोलॉजी को चेंज करके नई टेक्नोलॉजी में डेवलप किया जा रहा है। तो आप समझ सकते हैं कि नई टेक्नोलॉजी हमेशा महंगी महंगी होती है, आगे चल के फ्यूचर में ये सस्ती भी हो जाएगी। अच्छा, एक और साहब का था कि बैटरीज ग्रिड से चार्ज हो जाती हैं, अगर होती हैं तो फ्रॉम 0 टू 100 कितने यूनिट्स में चार्ज होती हैं? देखिए बड़ी सिंपल कैलकुलेशन है। एक 5 किलो वाट की Battery का मतलब है कि ये 5000 वाट है, 0 टू 100 का मतलब है 5000 वाट आपने उसमें डाले ग्रिड से, 1000 वाट एक यूनिट है, तो सिंपल ये 5 यूनिट कहलाएगी। 5 किलो वाट की Battery 5 यूनिट लेगी 0 टू 100% चार्ज होने में। अच्छा, एक और आपका सवाल था, brother I got a question, if you please answer it, if I have 4 tubular batteries of 230 Ah how much backup will it give me on 1000 watts load. देखिए हर Tubular का अलग अलग फिनोमिना है, कोई Tubular 70% एफिशिएंट होती है, कोई 60% एफिशिएंट होती हैं। आप मिनिमम में जाके 230 A H multiply by 48 volt जो आगे सम आएगा उसको 60% पे डिवाइड करें, आपके सामने वाट आ जाएंगे। अगर वो 7000 वाट आ रहे हैं तो 1000 वाट से डिवाइड करते हैं, 6000 आ रहे हैं तो 1000 से डिवाइड करते हैं, 6 घंटे हो जाएंगे। एक साहब ने कहा according to Pakistan environment tubular batteries are more suitable than lithium because at high temperature the performance of lithium batteries goes down. For example, while using 4G on mobile in open environment, it battery get low and mobile get heated very earlier than if we use 4G in cool places. But cons of tubular battery is its maintenance. You are 100% right my friend. मगर प्रॉब्लम ये है कि Lithium हम कभी भी सजेस्ट नहीं करते कि आप बाहर जाके धूप में लगाएं। हम तो कहते हैं Lithium आप अपने एनवायरनमेंट के अंदर लगाएंगे, कंट्रोल एनवायरनमेंट जो आपका रूम है उस रूम के अंदर आप Lithium लगाएंगे जहाँ पे आपका टेम्परेचर 28, 30, 35 से ऊपर नहीं जाता। बाहर तो टेम्परेचर 48 को भी रीच कर जाता है। ऑफ कोर्स अगर कोई भी Lithium, कोई भी Battery बाहर धूप में एक्सपोजर में पड़ी होगी, उसका टेम्परेचर एक खास हद तक जाएगा तो वो डीरेट होना शुरू हो जाएगी। मगर हमने कभी भी नहीं कहा कि आप Battery को ओपन एक्सपोजर टू सन लगाएं, तो आप इसको अंदर लगाएंगे, ठीक है। अच्छा, और खैर क्वेश्चन आंसर तो चलते ही रहेंगे। एक साहब ने कहा जी आप अपनी वेबसाइट पर कम से कम रेट डाल दें अपनी प्रोडक्ट्स के साथ। देखिए हम रेट्स नहीं डाल सकते, उसकी प्रॉब्लम ये है यहाँ मार्केट में प्राइस चेंज होता रहता है। आज कुछ प्राइस है, कल कुछ प्राइस है। सोलर मार्केट मुझे खुद नहीं समझ में आ रहा, आजकल स्टेबल नहीं है, just same like a stock market. आज प्राइस कुछ है, कल प्राइस कुछ होगा। कभी हुकूमत कोई ड्यूटी चेंज कर देती है, कभी कोई वैल्यूएशन चेंज कर देती है, कभी कोई नया टैक्स इंपोज कर देती है, कभी इंपोर्टर्स हजरात रेट गिरा देते हैं, बढ़ा देते हैं।
तो एवरीथिंग के प्राइस आपको on call on WhatsApp message मिल जाएंगे, आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर दें, आपको ज़रूर रिप्लाई दिया जाएगा। अच्छा, अब मैं आपको बता दूं थोड़ा सा कि Lithium Battery जो है उसको आप लोड पे किस तरह डिवाइड करेंगे। बहुत सारे हजरात का सवाल आता है, यार मेरे पास आठ किलो वाट नाइट्रॉक्स है, मैं अगर पाँच किलो वाट Inverex की पावर वॉल लगाऊं तो वो मुझे कितना बैकअप देगी। देखें, बैकअप आपको खुद पता होगा। आप, आप लोग मुझे कहते हैं जी दो एक टन के एसी हैं, दो डेढ़ टन के एसी हैं, मेरे घर पे दस पंखे हैं, दस लाइट हैं, ओके ठीक है, मगर डेढ़ टन का एसी उस वक्त कितने वाटेज कंज्यूम कर रहा था। आपकी इतला के लिए बताता चलूँ कि एसी को आपने छब्बीस पे चलाना है या सत्ताईस पे चलाना है तो तो इन्वर्टर एसी अपने एम्पेयर गिराएगा। मगर जो आजकल गर्मी चल रही है, मैं कराची में हूँ, कराची में बहुत ज़्यादा गर्मी है, इन्वर्टर एसी रात को बारह बजे भी बाईस सौ वाट ले रहा होता है, यानी हंड्रेड परसेंट दस एम्पेयर ले रहा होता है। तो अगर टेन एम्पेयर लेगा तो वो फिनोमिना चेंज हो जाएगा। आपका इन्वर्टर दो एसी पे बताएगा चवालीस सौ वाट, घर का लोड मिला के पाँच हज़ार वाट, तो पाँच हज़ार वाट, पाँच हज़ार वाट की Battery से निकालेंगे एक घंटा चलेगा। अच्छा, वाइल ऐसा होता है कि थोड़ा सा अगर आपका टेम्परेचर कंट्रोल है, यही इन्वर्टर एसी छः छः सौ वाट पे आ जाते हैं, तो बारह सौ वाट और छः सौ वाट घर का लोड अट्ठारह सौ वाट, तो पाँच हज़ार वाट को डिवाइड करते हैं, तकरीबन दो से ढाई घंटे का बैकअप आ जाएगा। देखें, आपने कुछ नहीं करना, मैं आपको समझाता हूँ। आप अपनी मर्जी का लोड ऑन करें, आधा पौना घंटा छोड़ दें और जाके आप अपने इन्वर्टर पे देखें कितने किलो वाट आ रहा है लिखा हुआ। अगर वो आ रहा है two kilo watt, so five kilo watt divided by two, आ रहा है one kilo watt, five kilo watt divide by one. तो ये एक कैलकुलेशन है जो आप हजरात ने खुद निकालनी है, आपको दुकानदार हजरात कुछ भी सही नहीं बताएंगे। इवन मैं क्यों ना हूँ, आप मुझसे पूछेंगे, बोलूँ हाँ जी पाँच घंटे चलेगी। अब आप दोबारा आए, आप बोलें खादिम भाई आपने तो पाँच घंटे वीडियो में बताया था, तो एक घंटे बंद हो रही है। तो भाई खादिम भाई ने आपको हज़ार वाट बताया था लोड चलाने का, तो पाँच घंटे चलेगी। अच्छा, अब दूसरी बात, कौन सी बीएमएस की Battery किसके साथ कंपेटेबल है। देखें, मेरा एक मशवरा ये है, जिस कंपनी का इन्वर्टर खरीद रहे हैं उसी कंपनी की Battery खरीदें, ताकि देखें जो हजरात इन्वर्टर्स मंगाना है, जैसे Inverex मंगा रही हो, जैसे Inverex मंगाया तो उसने पावर वॉल लॉन्च की, पावर वॉल लॉन्च की तो वो उसका बीएमएस और Inverex का बीएमएस हंड्रेड परसेंट मैच करता है, तो उसको प्रॉब्लम नहीं होगी। Solax वालों ने Solax मंगवाई, उसके साथ उसकी बीएम Battery लॉन्च करी तो वो उसके साथ मैच करेगी। तो कोई भी इन्वर्टर लें, कोशिश करें उस कंपनी की अपनी Battery लें, चाहे आपको तीस चालीस हज़ार रुपये महंगी पड़े, मगर ये कि वंस एक दफ़ा ले लें, जान छूट जाएगी आपकी। तो ये Lithium और जो ट्यूबलर्स हैं इनकी तो एक डिबेट है, बहुत लंबी डिबेट है, चलती रहेगी। नई टेक्नोलॉजी आई है, बहुत सारे लोग अडॉप्ट कर रहे हैं, मगर देखें कोशिश करें मार्केट में जो वेल नोन ब्रांड है, जिनका आपको पता है कि आफ्टर सेल्स वारंटी में अच्छे हैं, आप उनसे Batteries और इन्वर्टर्स परचेज़ करें। और जहाँ तक मेरे क्वेश्चन एंड आंसर का ताल्लुक है, इंशाअल्लाह ताला वो इसी तरह जारी रहेंगे। आ, कोशिश करें थोड़ा सा मुझे जज ना करें बार बार। आप मुझे बार बार जज करते हैं, फिर मुझे उन चीज़ों का सवाल का जवाब देना होता है तो वो उसमें टाइम लग जाता है। आपको अगर कोई मेरी बात में लगता है कि कुछ गलती मैंने की है, आप मुझे एक वीडियो के एंड में कमेंट डालने के बजाय आप मुझे एक व्हाट्सएप पे जवाब देते हैं। उससे होता ये है कि मैं आपको व्हाट्सएप पे क्लियर कर दूंगा कि आया मैं गलत हूँ या आप गलत हो। जैसे उन साहब ने हंड्रेड एम्पेयर की Battery से मुझे मवाजना करके फोर्टी एट वोल्ट को गलत करार दे दिया था, तो वो होता ये है कि लोग फिर कमेंट्स पढ़ के पता नहीं क्या सोचते हैं। सो खैर, इसी तरह की बहुत सारी वीडियोस मैं करूंगा ट्यूबलर्स पे, Batteries पे, क्योंकि आजकल मैं Tubular पे बहुत ज़्यादा रिसर्च कर रहा हूँ। सो मेरे चैनल को ज़्यादा लाइक करें और सब्सक्राइब करें। स्टे ट्यून्ड विद अस। अल्लाह हाफिज़।